कि अगर आप पूरा फुल मटेरियल लेना चाहते हैं Panchayat Account Assistant Exam के लिए ऑन द स्पॉट, मैं फिर कह रहा हूँ ऑन द स्पॉट, मतलब ये डेली का एक एक दो दो लेक्चर नहीं, अगर आप on the spot full study material लेना चाहते हैं अकाउंट असिस्टेंट के लिए, जिसमें आपको lectures, notes, MCQs, online test, ये सभी चीज़ें हम लोग प्रोवाइड करेंगे और ये पूरा फुल पैकेज आपको प्रोवाइड किया जाएगा सिर्फ 1499 में। ओके, इसकी एक्चुअल कॉस्ट जो है वो टू ट्रिपल नाइन है, बट हम लोग अभी ये 50% ऑफ पे हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं सभी कैंडिडेट्स को। और जितने भी कैंडिडेट जो इंटरेस्टेड हैं और, अ, मतलब डिटेल लेना चाहते हैं विद डेमो लेक्चर, वो मुझे मैसेज करें इस नंबर पे seven double zero six double three two seven two four, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, ऑफिशियल व्हाट्सअप नंबर। आप इस पर मैसेज करिए, आपको सारी डिटेल प्रोवाइड कर दी जाएगी।
Hello guys, once again welcome back. तो आज की इस वीडियो में गाइस हम अपना जो Jammu and Kashmir Panchayati raj act 1989 cover कर रहे थे उसका पार्ट 2 डिस्कस करेंगे। ठीक है, ये अमेंडेड वाला मैं बता रहा हूँ जो कि 2018 में अमेंड हुआ था। तो गाइस चलते हैं, अपना टाइम वेस्ट ना करते हुए पार्ट 2 इसका हम आज कवर करेंगे। तो पार्ट 2 में हम आज चैप्टर 3 इसका डिस्कस करेंगे। इसमें पावर एंड फंक्शंस के बारे में बताया गया है, किस तरह से पंचायत की फंक्शंस होती हैं और क्या-क्या उनकी पावर्स होती हैं। ठीक है गाइस, तो subject to the duty of इस दिस एक्ट, अगर हम इस एक्ट की ड्यूटी के बारे में बात करें तो ये हर एक हल्का पंचायत जो होती है उसकी ये ड्यूटी है, ये कर्तव्य है, ये उसका फर्ज बनता है कि उसको कुछ प्रोविजंस बनाने हैं। ठीक है, subject to availability of fund at it disposal, यानी कि जो उनके पास फंड्स अवेलेबल है उस फंड को लोगों तक किस तरह से पहुंचाया जाए, उसके लिए क्या प्लानिंग करी जाए। तो to prepare the plans for development of the हल्का, उनको हल्का की जो लोग हैं वहाँ के, जो पंचायत है उसकी डेवलपमेंट के लिए वहाँ पे उनको प्लान्स बनाने हैं। ठीक है, उसके बाद ऐसे उनको मेजर्स लेने हैं, ऐसे स्टेप लेने हैं जिससे कि वो उन प्लान्स को, डेवलपमेंटल प्लान्स को इम्प्लीमेंट कर सके। उसके बाद स्पेसिफिकली जो वहाँ पे सॉइल कंजर्वेशन की प्रॉब्लम है, सॉइल को कंजर्व करना है, वाटर मैनेजमेंट का प्रॉब्लम है, सोशल फॉरेस्ट्री का प्रॉब्लम है, rural industrialisation, agriculture, animal husbandry, यानी कि सैनिटाइजेशन, सैनिटेशन, health and other welfare programmes, जितने भी ये प्रॉब्लम्स हैं तो इन सब के लिए उनको स्पेसिफिकली एक, एक ऐसा प्लान बनाना है जिससे कि ये सब चीज़ें उसके अंदर कवर हो जाएं। ठीक है गाइज, तो इसके आगे उनको क्या करना है, रेगुलेशंस बनाने हैं, जैसे कि अगर उनको कोई बिल्डिंग बनानी है, शॉप्स बनानी है और एंटरटेनमेंट हाउसेज और जितने भी वहाँ पे डेंजरस ट्रेड्स हैं, ऑफेंसिव ट्रेड्स हैं, तो उन सब को क्या करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए उनको वहाँ पे प्लानिंग करनी है। उसके बाद construction and maintenance of slaughter houses, ठीक है, जो स्लॉटर हाउसेज हैं उनकी उनको कंस्ट्रक्शन एंड मेंटेनेंस करनी है। ठीक है, उसके बाद जो वहाँ पे सेल एंड प्रिजर्वेशन होती है मीट की, उसको उसके बारे में उनको रेगुलेट करना है। उसके बाद processing of skins and hides, कहीं पे अगर चमड़ा वगैरह बेचा जाता है, ठीक है, उसके बारे में भी ये सब किसको देखना है, उसके बारे में भी जो पंचायत हल्का जो है उसको ही देखना है, उसको यानी कि प्लान्स वगैरह बनाने हैं, रेगुलेशन करनी है, जो हम क्या किसकी रेगुलेशन करना है, किसको जो सेल करते हैं या फिश को हम प्रिजर्व करते हैं, वेजिटेबल्स को, या पेरिशेबल, पेरिशेबल क्या होता है, इनके जो खत्म होने वाले आर्टिकल्स या फूड हैं, तो उनको हम क्या करते हैं, हम उनके लिए कोई रेगुलेशन यहाँ पर तैयार करते हैं। रेगुलेशन ऑफ फेयर, जो कहीं अगर आपके वहाँ पे कोई मेले वगैरह होते हैं, ठीक है, तो उन सबको भी रेगुलेट करने के लिए क्या बोलते हैं, Panchayati raj act जो है क्या बोलते हैं, क्या करता है, एक वहाँ पे प्लान के बारे में बताता है कि स्पेसिफिकली कोई प्लान वहां पर बनाना है। उसके बाद कहता है कि ये एक्ट में, इस एक्ट में और क्या बात कही गई है, इस एक्ट के अंदर एक बात और कही गई है कि क्या करना है, प्रिपेयर करना है और इम्प्लीमेंट करना है स्पेसिफिकली जो डेवलपमेंट प्लान्स वहाँ पे बनाए जाएं, किसके लिए, एलिवेटिंग पॉवर्टी, जो लोग गरीब हैं उनको गरीबी से बाहर निकालने के लिए, पॉवर्टी को एलिवेट करने के लिए, ठीक है, लोगों को जो गरीब लोग हैं उनको ऊपर चढ़ाने के लिए, यानी कि और उनको एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए हमें क्या करना है, वहाँ पे डेवलपमेंटल प्लान्स को बनाना है। इसी वजह से क्या है वो प्लानिंग क्या है वहाँ पे, जैसे कि इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम है, ठीक है, नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम है जिसको हम नरेगा भी कहते हैं, तो ये सब गाइस वहाँ पे प्रोग्राम है। Rural land less employment guarantee programme है, उसके बाद housing for schedule caste and backward classes के लिए हाउसिंग का प्रोग्राम आता है। इससे क्या होगा कि जितने भी जो वहाँ पे गरीब तबके जो हैं वो सोसाइटी के, वो ऊपर चढ़ सकें, यानी कि वो भी बाकियों के लेवल तक पहुंच सकें। फिर इसके अंदर दूसरा पॉइंट यह है कि हल्का पंचायत जो है, ठीक है, वो इन्वॉल्व होगी किस में, इन्वॉल्व होगी जिस चीज़ में हमारी जो यूनिवर्सलाइजेशन है किसी एले, किसकी एलिमेंट्री एजुकेशन की, यानी कि उसको एलिमेंट्री एजुकेशन के बारे में भी दे, देखना है। तो गाइस देखिए एलिमेंट्री एजुकेशन उसके बाद क्या होती है, जैसे कि एलिमेंट्री एजुकेशन में क्या आता है, जैसे प्री प्राइमरी से लेकर ठीक है, मिडल तक जो है गाइस हमारी एलिमेंट्री एजुकेशन आती है, इसके बाद फिर हमारी हायर एजुकेशन आ जाती है, ठीक है, पहले सेकेंडरी एजुकेशन फिर हमारी हायर एजुकेशन आ जाती है। इसी तरह क्या है, उनको एलिमेंट्री एजुकेशन के बारे में भी क्या करना है, एजुकेशनल प्रोग्राम्स के बारे में भी उनकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए उसमें भी, ताकि हमारी स्कीम जो है इसको वो यूनिवर्सलाइज हो सके। उसके बाद जो हल्का पंचायत जो है वो कुछ बाकी फंक्शन भी यहाँ पे परफॉर्म करेगा, बाकी ड्यूटीज भी यहाँ पे परफॉर्म करेगा जो उनको गवर्नमेंट ने दी होंगी। जैसे कि डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग एंड वहाँ पे क्या होगा, district assign to it are interested by the government, district planning and development board है यहाँ पे, और ब्लॉक और ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल है हमारे, जो हल्का पंचायत कंस्टिट्यूट किया जाती है, ठीक है, जो पंचायत वहाँ पे कंस्टिट्यूट की जाती है उसके अंदर ही ये सब चीज़ें भी होती हैं, ठीक है, उसके, उसके दायरे में। तो गाइस चैप्टर 4 जो है हमारा इस Panchayati raj act का, इसमें प्रॉपर्टी के बारे में बताया गया है। तो प्रॉपर्टी हल्का पंचायत की क्या होती है वो जानते हैं। तो कुछ चीज़ें जो हैं वो हमारे हल्का पंचायत की प्रॉपर्टी को कॉन्स्टिट्यूट करती हैं। अब वो चीज़ें क्या हैं, जैसे कि पब्लिक विलेज रोड जो होती है हमारे हल्का पंचायत के अंदर, area other than those under the control of the government, ठीक है, जो गवर्नमेंट के कंट्रोल के अंदर जो एरिया होता है उसको छोड़कर, जैसे कि जो पब्लिक विलेज रोड है वो सब किसकी प्रॉपर्टी होती है, पंचायत की प्रॉपर्टी होती है। उसके बाद प्रॉपर्टी चाहे वो मूवेबल है या इमूवेबल है, तो गाइस इमूवेबल प्रॉपर्टी क्या होती है, जैसे कि आप लोगों की ज़मीनें हैं, ठीक है, मैं खाली इमूवेबल प्रॉपर्टी की आप समझा रहा हूँ, जैसे कि लोगों की ज़मीनें हो गई वो मूव नहीं ना कर सकती, आपके बिल्डिंग्स हो गई वो भी क्या है, वो भी इमूवेबल प्रॉपर्टी है। तो गाइस मूवेबल प्रॉपर्टी क्या होती है, जैसे कि आपकी गाड़ी हो गई, ठीक है, आपकी जैसे कि क्या बोलते हैं आपके पास जो गोल्ड रखा हुआ है वो मूवेबल प्रॉपर्टी है। उसके बाद जो आपके पास मनी है वो आपके पास मूवेबल प्रॉपर्टी है। तो गाइज ये क्या है, जो मूवेबल प्रॉपर्टी है या इमूवेबल प्रॉपर्टी है, ठीक है, जो जिसको जो गवर्नमेंट ने हल्का पंचायत को ट्रांसफ़र करी है, ठीक है, किसी पब्लिक बॉडी या इंडिविजुअल ने हल्का पंचायत को ट्रांसफ़र करी है, तो वो भी क्या होगी, वो भी पंचायत हल्का की क्या होगी, प्रॉपर्टी होगी, ठीक है। इसके बाद जो बिल्डिंग्स हो गई, स्लाटर हाउसेज हो गए, manure and night soil dumping sites हो गई, स्ट्रक्चर्स एंड वाटर रिजर्वायर हो गए जो हल्का पंचायत ने बनाए हैं अपनी फंड से, ठीक है, या जो गवर्नमेंट ने उसको कंट्रीब्यूट की है या किसी पब्लिक बॉडी या किसी इंडिविजुअल ने कंट्रीब्यूट किया है पंचायत को, तो वो सब जो भी चीज़ें उससे बनाई जाएंगी वो पंचायत की, हल्का पंचायत की प्रॉपर्टी होती है। इसके बाद rubbish, sewage, filth, bones, village cleaning and dead bodies of animals and other other matter collected by the halka panchayat under this act, इस अंडर एक्ट के जितने भी आते हैं वो सब क्या हो जाती हैं, उसकी प्रॉपर्टी हो जाती है। Trees and grass growing on property belong to halka panchayat, चाहे उस जो पंचायत, हल्का पंचायत की प्रॉपर्टी जो होती है उसके ऊपर अगर कोई पेड़ उग जाते हैं या कोई घास उग जाता है या कोई ऐसे फल उग जाते हैं या कोई दूसरा दूसरा वहां पे प्रोडक्ट उग जाता है, एंड विंड फॉल्स देयर, यानी कि वहां पे कुछ भी होता है तो वो सब किसकी प्रॉपर्टी होती है गाइस, वो सब प्रॉपर्टी होती है इसकी हल्का पंचायत की। तो इसके बाद है हमारे पास जैसे कि ड्रेन्स हो गई, ट्रैंक जो बनाए जाते हैं, पॉन्ड्स, वेल, स्प्रिंग, स्ट्रीम, खुल, घाट, नालाज and other quarries in the halka panchayat. हल्का हल्का पंचायत में जो भी ये सब चीजें होती हैं which do not, जो किसी भी पर्सन की नहीं होती, जो किसी भी आदमी की या ग्रुप ऑफ पर्सन की नहीं होती है, आर टू द गवर्नमेंट या गवर्नमेंट की नहीं होती है, and declare to be such property by resolution of the halka panchayat. तो उस प्रॉपर्टी को एक पंचायत का क्या बना, क्या बनाया जाता है, एक रेजोल्यूशन के तहत, ठीक है, एक रेजोल्यूशन बनाया जाता है और उस प्रॉपर्टी को पूरी पंचायत की प्रॉपर्टी, हल्का पंचायत की प्रॉपर्टी बनाया जाता है, ठीक है। ऑल पब्लिक लैंप्स या लैंप पोस्ट जो होती हैं and apparatus connected therewith are entertaining thereto, जो भी ये सब चीजें हैं लैंप वगैरह, ये सब पब्लिक लैंप समझते हैं ना आपकी, यानी कि जो पब्लिक में वो कहीं पे मान लीजिए कि एक पोल लगा हुआ है, यहाँ पे ऊपर जो लाइट जली हुई है, ठीक है, ये सब भी किसकी प्रॉपर्टी होती है, ये सब भी गाइज जो हल्का पंचायत है उसकी प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। और any property which a halka panchayat may require, या कोई भी प्रॉपर्टी जो है जो हल्का पंचायत के पास रिक्वायर करती है। उसके बाद हल्का पंचायत के पास पावर है जिससे वो एक्वायर कर सकता है, ठीक है, होल्ड कर सकता है या प्रॉपर्टी को डिस्पोज कर सकता है, ठीक है, या किसी भी कंट्रैक्ट में आके, यानी कि लॉज और जो रूल्स जो होते हैं जो फोर्स में है उनके, उनके कंटेक्ट में आके वो क्या कर सकता है, एक्वायर कर सकता है, होल्ड भी कर सकता है, रख भी सकता है और किस प्रॉपर्टी को डिस्पोज भी कर सकता है। उसके बाद है गाइस हल्का पंचायत की फंड भी इसी में आते हैं, प्रॉपर्टी वाले पार्ट में चैप्टर में ये भी आता है। तो हर एक हल्का पंचायत की क्या होगी, shall have a fund to be called halka panchayat fund. उसकी जो फंड होगी उसका नाम हल्का पंचायत फंड रखा होगा, ठीक है, जिसमें क्या होगा, ये सब चीजें होंगी, taxes, fee levied by the panchayat, taxes और फी जो है जो पंचायत लेती है। उसके बाद proceeds from the property and enterprises run by halka, ठीक है, जो हमारी प्रॉपर्टी से जो प्रोसीड आता है या जो हम जो हल्का के द्वारा कोई एंटरप्राइज चलाया जाता है, ठीक है, वहां से जो फंड आता है। उसके बाद कोर्ट की फीस हो गई, फाइन्स हो गई, compensation paid to the halka to है, टू the हल्का पंचायत, हल्का पंचायत को ये सब चीजें जब प्रोवाइड की जाती हैं, डोनेशन या contribution paid by public for work undertaken by halka panchayat, तो कभी कोई डोनेशन वगैरह जो आता है हल्का पंचायत के लिए तो वहां से भी हल्का पंचायत के पास फंड्स आते हैं। उसके बाद proceeds of the sanitation cess, ठीक है। सैनिटेशन सेस जो कलेक्ट किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है, रेवेन्यू पे, वो भी हल्का पंचायत एरिया के उसमें आता है। उसके बाद ग्रांट जो जो गवर्नमेंट ग्रांट करती है जनरल पर्पस के लिए ऑन पर कैपिटा बेसिस, ठीक है, एक आदमी को कितना हिसाब से वो गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है किसी स्पेसिफिक फंक्शन के लिए, तो वो भी उसके क्या होती है फंड उसको वहाँ, वहाँ से आता है, या वो कहीं लोन लेता है गवर्नमेंट से या बाकी एजेंसी से, ठीक है, जिसको गवर्नमेंट अप्रूव करती है, या बाकी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वगैरह उसको क्या करते हैं अप्रूव करते हैं। तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्या होते हैं गाइस, बैंक वगैरह उनको फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कहते हैं, ठीक है। उसके बाद जितनी भी इनकम होती है हल्का पंचायत की या जो, जो दूसरी ग्रांट होती है, ठीक है, as may be assign to the हल्का पंचायत, जो हल्का पंचायत को इसका काम दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, इस चीज को ध्यान में रख के, किस चीज को ध्यान में रख के, टोपोग्राफी क्या है, बैकवर्डनेस क्या है एरिया की, तो उस चीज को देख के गवर्नमेंट क्या है उस हल्का पंचायत को लोन वगैरह प्रोवाइड करती है। अब उसके बाद imposition of taxes on fees, ठीक है, कुछ फीस पे कुछ टैक्सेस लगते हैं, कुछ रूल जो है गवर्नमेंट ने बनाए हैं इस बिहाफ पे, तो हल्का पंचायत जो है या उसमें से एक टैक्स या ज़्यादा टैक्सेस भी फीस के ऊपर हमें इम्पोज कर सकती है। अब टैक्सेस देखते हैं क्या होते हैं। टैक्सेस हम किसी भी ट्रेड, कोई भी ट्रेड यहाँ पे अगर उस पर टैक्स लगता है, calling or profession within the jurisdiction, जो यानी कि हल्का पंचायत की जुरिस्डिक्शन में उसके एरिया में आता है, ठीक है। On a person up to rupees fifty per annum, किसी एक पर्सन को फिफ्टी रुपीज़ भी पर एनम लेते हैं, पर एनम मीन्स एक साल में लेते हैं। इनके साथ है थिएटर, अगर किसी आदमी का कोई थिएटर है, सिनेमा है या कोई एंटरटेनमेंट की प्लेस है, तो वहाँ से भी उसका लिया जाता है, ठीक है, पच्चीस रुपये पर एनम उससे वहाँ से लिया जाता है। उसके बाद टैक्स जो होता है हमारे पास, जो ऑनर टैक्स पे करता है एनिमल्स पे या व्हीकल जो अपने हल्का पंचायत के एरिया में रखता है, ठीक है, पाइल करता है, हायर करता है उनको, उनका कुछ मैक्सिमम रेट यहाँ पे रखा गया है। अगर एनिमल्स हैं, ठीक है, अगर एनिमल्स है आपके पास तो आपको पर एनिमल का ट्वेंटी रुपीज़ देना पड़ेगा। अगर आपके पास व्हीकल हैं नॉट एक्सीडिंग रुपीज़ फिफ्टी, आपको फिफ्टी के ऊपर नहीं देना पड़ेगा पर व्हीकल। उसके बाद अगर आपके पास ट्रैक्टर है तो आपको हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर नहीं देना पड़ेगा, इनके हंड्रेड रुपीज़ आपको ट्रैक्टर का भी देना पड़ेगा अगर आप उस वहाँ पे रखते हैं। उसके बाद टैक्सेस ऑन बोट्स, जो आपकी बोट्स होती हैं बोट्स पे भी टैक्स लगता है। पिलग्रिम टैक्स लगता है यहाँ पर। टैक्स ऑन घराट, जो घराट वगैरह होते हैं तो घराट वगैरह के बारे में सबको पता नहीं होगा, लेकिन मैं आपको घराट के बारे में समझा देता हूँ। पहले ज़माने में क्या होता था, आज भी है कहीं कहीं पे, पहले ज़माने में, आजकल तो मशीन्स हैं जिसके ज़रिए आटा चक्की जिसको बोलते हैं वो पीसा जाता है, ठीक है। पहले घराट के ज़रिए चक्की चलती थी। उसके बाद राइस राइस हस्किंग मिल्स, यानी कि जहाँ पे चावलों का जो छिलका निकाला जाता था, ठीक है, उस पर भी टैक्स लगता था। ब्रिक किल्स, जहाँ पे ईंटें की ईंटों की भट्टी होती है, और बाकी मिल्स वगैरह में भी उस पर भी टैक्स लगता था, आज भी लगता है।
Tax on hawkers and फेरी वाला, जो हॉकर्स एंड फेरी वाला होते हैं उनको भी टैक्स लगाया जाता है। अब गाइस फीस क्या होती है? Fees on person exposing goods and animals for sales in market और melas belonging to और अंडर द कंट्रोल हल्का पंचायत, यानी कि उस पंचायत के अंदर जो मतलब कि जो एरिया उसके कंट्रोल के अंदर आता है, अगर वहाँ पे कोई जानवर के लिए कोई अगर आदमी किसी चीज़ को या किसी जानवर को सेल के लिए लाता है मार्केट में या किसी मेले में बेचने के लिए लाता है, उसको उसको फीस लगती है, ठीक है। उसके बाद fees for the use of slaughter houses, अगर स्लाटर हाउसेज अगर अगर आपने यहाँ पे स्लाटर हाउसेज को यूज़ करना है, ठीक है, उसके लिए भी आपको वहाँ पे फीस देनी पड़ती है, ठीक है। ये हमारा Panchayati raj act कहता है गाइस, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे टेम्परेरी ऑक्यूपेशन कर रहे हैं किसी विलेज में, साइट्स पे, रोड्स पे, या आप सिमिलरली पब्लिक प्लेसेस पे कहीं पे भी आप क्या कर रहे हैं, टेम्परेरी ऑक्यूपेशन कर रहे हैं, टेम्परेरी काम कर रहे हैं, वहाँ के भी आपको फीस देनी पड़ेगी, ठीक है। Fees on application for erection of re erection of building, अगर आप बिल्डिंग की बिल्डिंग को खड़ा करते हैं, बिल्डिंग को क्या करते हैं, गिराते वगैरह हैं, उस पर भी आपको फी देनी पड़ेगी। आपको अड्डे की फीस देनी पड़ेगी, जो अड्डा फीस होती है वो फीस आपको देनी पड़ेगी। अड्डा क्या होता है, जहाँ पे गाड़ियाँ, जिसको हम बस स्टैंड बोलते हैं, जहाँ पे गाड़ियाँ खड़ी रहती हैं, उसका भी आपको फीस देना पड़ेगा। Fee for grazing of cattle in the grazing land, अगर जो आपके कैटल जो हैं वो चरते हैं किसी ग्रेजिंग लैंड पे, ठीक है, अगर वो हल्का पंचायत में आता है तो उसके भी आपको फीस देनी पड़ेगी। Feet and fee on cattle ponds, जो कैटल की पॉन्ड्स हैं, जो जो कैटल के लिए डल वगैरह हम उसको बोलते हैं, डल वगैरह जो बनाए जाते हैं जहाँ पे पानी वगैरह पीते हैं, उस पर भी फीस देनी पड़ती है। फीस ऑन टांगा, जो टांगाज हैं उनकी भी फीस देनी पड़ती है। उसके बाद एनी अदर टैक्स, और बाकी टैक्स क्या है यहाँ पर, बाकी टैक्स यहाँ पर such other taxes or fee as may be approved by the government, जो गवर्नमेंट अप्रूव करती है वो सब टैक्स यहाँ पर होते हैं। फिर है हमारे पास power of entry for the purpose of valuation of taxation. अब जो है entry for the power of entry, ठीक है, अब टैक्स की वैल्यूएशन किस तरह से होगी उसके पर्पस के लिए एंट्री की पावर है यहाँ पे। सरपंच जो है वो ऑथराइज कर सकता है किसी भी पर्सन को, ठीक है, उसको 24 घंटे नोटिस दे सकता है उसके ऑक्यूपायर को जिसने वो ऑक्यूपाई किया हुआ है। और if there be no, अगर वहाँ पे कोई।
अगर आप सभी कैंडिडेट्स फुल लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो ज्वाइन करिए हमारा Panchayat Account Assistant online course. इस कोर्स में आपको full lectures, notes, MCQs, online test series जैसे सभी प्रीमियम फीचर्स प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। ज्वाइनिंग के लिए आपको सिर्फ वन फोर डबल नाइन रुपीज़ पे करना है और ज्वाइन करने के लिए आप मैसेज करें हमारे व्हाट्सएप नंबर seven double zero six double three two seven two four पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। लास्ट में सिर्फ एक ही चीज़ कहूँगा कि यूट्यूब पे बहुत सारी फ्री क्लासेस हो रही हैं, लेकिन वो सारी की सारी ओवरलोडेड कंटेंट है। आप उन सबको पढ़ के सिर्फ और सिर्फ अपने माइंड में कंफ्यूजन क्रिएट करोगे, कभी भी डाउट क्लियर्स नहीं होने वाले। सो, इसीलिए मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कि ज्वाइन करिए हमारा फुल अकाउंट असिस्टेंट कोर्स और आपको ऑन द स्पॉट सभी लेक्चर्स की फॉर्म में सभी नोट्स प्लस लेक्चर्स प्रोवाइड हो जाएंगे। Thank you.